प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आज हम सर्जन पुस्तक का आठवां अध्याय, कविता के बहाने, कुंवर नारायण द्वारा रचित पाठ का अध्ययन करेंगे। कुंवर नारायण द्वारा रचित जो कविता है, अपने पाठ्यक्रम में दो हैं। एक तो है कविता के बहाने और दूसरी है बात सीधी थी पर। सबसे पहले बात हम करेंगे कविता के बहाने, जो कविता है उस पर। और उससे भी पहले हम बात करते हैं कवि कुंवर नारायण के जीवन परिचय के बारे में, साहित्यिक योगदान के बारे में। एक तो प्यारे विद्यार्थियों, जो कवि परिचय पर आधारित चार नंबर का जो प्रश्न आता है तो कवि कुंवर नारायण के जीवन परिचय पर आधारित भी ये जो प्रश्न है, ये पूछा गया है। और ये जो प्रश्न पूछा गया है, ये 2018 में इन पर यह प्रश्न पूछ लिया गया है। वहीं पर बात करें कवि कुंवर नारायण के जीवन की तो ये तीसरे तार सप्तक के कवि हैं। अब यहाँ पर एक बात आती है कि तार सप्तक का क्या मतलब है, जैसे कि ये नई कविता आंदोलन के प्रमुख कवि रहे और उसमें भी तीसरा जो तार सप्तक जो उन्नीस सौ उनसठ में प्रकाशित हुआ था, उसके प्रमुख कवि माने गए हैं। तार सप्तक की बात आती है तो ये समझिएगा कि तार सप्तक में जैसे कि 1943 में जो अज्ञेय जी थे, कवि अज्ञेय, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, इन्होंने सात नए कवियों का जो समूह था उनकी रचनाओं का संकलन करके और फिर प्रकाशन करवाया। उनका संकलन भी किया और प्रकाशन भी करवाया। उसमें सात कवियों की नवीन रचनाएँ थी। उसके बाद में दूसरा तार सप्तक था, उसमें भी सात नए कवि थे। फिर तीसरा तार जो सप्तक था, उस तीसरे तार सप्तक में भी सात नए कवि थे। इस प्रकार से उस तार सप्तक में, यानी तीसरे तार सप्तक के कवि कुंवर नारायण जी रहे हैं। और इनका जन्म है वो 1927 ईस्वी में हुआ तथा इनकी जो मृत्यु है वो 15 नवंबर 2017 को हुई।
नई कविता आंदोलन के प्रमुख कवि कुँवर नारायण का नाम तीसरे तार सप्तक के अग्रगण्य कवियों में लिया जाता है। वे अपनी रचनाशीलता और मिथ के माध्यम से वर्तमान को देखते थे। उनका रचना संसार बड़ा व्यापक है। 1950 के आसपास काव्य लेखन की शुरुआत करने वाले कुँवर नारायण ने कविता के साथ साथ कहानियाँ, लेख एवं फ़िल्म समीक्षाएँ भी लिखी। इनका मानना है कि कविता उनके लिए कोई भावुकता की हाय हाय न होकर यथार्थ के प्रति एक प्रौढ़ प्रतिक्रिया की मार्मिक अभिव्यक्ति है। अर्थात उन्होंने यानी कि जो काव्य सर्जन किया है, वो अपने अंतर्मन की आवाज़ को शब्द रूप में प्रस्तुत किया है। उनके लिए कोई ये प्रतियोगिता का कार्य नहीं था कि भाई वो ज़्यादा से ज़्यादा साहित्य रचना करें, बल्कि उन्होंने वही लिखा जो उनके अंतर्मन में भावुकतावश, भावावेशवश जो विचार जो आए उन्हीं को उन्होंने शब्द रूप दिया। इनके कविता संग्रह की अगर बात करें तो जैसे चक्रव्यूह है, परिवेश, हम तुम, अपने सामने कोई दूसरा नहीं, वह इन दिनों। और इनके दो मुख्य खंड काव्य हैं, एक तो है आत्मजयी और दूसरा है वाद सर्वा के बहाने। आकारों के आसपास इनकी कहानी संग्रह है। इनके अलावा आज और आज से पहले नामक समीक्षा ग्रंथ भी इन्होंने लिखा है। अपने यहाँ पर जो पाठ्य पुस्तक है और इसमें संकलित जो पहली कविता है, कविता के बहाने, इस कविता के बहाने कविता में मूल रूप से कवि ने आज का जो वर्तमान दौर है, विज्ञान का जो दौर है, या फिर यूँ कह दें कि यांत्रिकता का दौर है, कि भौतिकता और इस यांत्रिकता के दौर में ऐसा माना गया कि कविता की महत्ता घट जाएगी, लेकिन कवि ने इसको नए सिरे से खारिज कर दिया। कवि का कहना था कि कविता की महत्ता थी, कविता की महत्ता है और कविता की महत्ता बनी रहेगी। कहने का तात्पर्य कि आज यांत्रिकता के दौर में भी कविता की जो महत्ता है उसको दर्शाना ही कवि का उद्देश्य है। और इस संदर्भ में कवि ने ये बात भी कही कि जो कविता की उड़ान है वो सीमातीत है, सीमा से परे है।
यानी कि उसका कोई दायरा नहीं है। यहाँ पर इन्होंने तीन उदाहरण लिए हैं। पहला उदाहरण लिया इन्होंने चिड़िया का, दूसरा उदाहरण लिया इन्होंने फूल का, और तीसरा उदाहरण लिया है बच्चे का। और इसके माध्यम से ही इन्होंने ये बात समझाने की कोशिश की है कि कविता की जो सीमा है वो कहीं होती ही नहीं है। भौगोलिक सीमाओं में कविता को नहीं बांधा जा सकता, उसकी उड़ान तो सीमातीत है। यहाँ कवि के संदर्भ में आगे कहा गया है कि कविता का खिलना, उसकी महक भी सीमातीत है। बच्चों के असीम सपनों की तरह कविता का दायरा भी असीम है। और जहाँ पर भी सृजनात्मक ऊर्जा होती है, निर्माण की जहाँ पर ताकत होती है, वहाँ सीमाओं के दायरे स्वतः ही टूट जाते हैं। इसी क्रम में दूसरी कविता भी इनकी है और वो है बात सीधी थी पर। यहाँ पर जो कवि है उसने भाषा और जो कथ्य है दोनों के संदर्भ में बात कही है। हालांकि इस कविता पर हम आगे बात करेंगे, क्योंकि इससे पहले हम कविता के बहाने जो कविता उसका अध्ययन करेंगे। फिर भी इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर भाषा और बात का तालमेल रखने की बात कही गई है, या यूं कहें कि अपनी बात को कहने के लिए निश्चित शब्द होते हैं और सही जगह पर सही शब्द का इस्तेमाल करने से व्यक्ति अपनी बात को स्पष्ट कर पाता है। यहाँ पर कवि के संदर्भ में कहा गया कि ज़्यादा घुमावदार जो भाषा के चक्कर में कभी-कभी सीधी बात भी उलझकर अग्राह्य बन जाती है, अर्थात समझ से परे हो जाती है। अच्छी बात या अच्छी कविता का सर्जन सही व सहज शब्द से जुड़ना हो, जुड़ना ही है। तो सबसे पहली जो कविता है उसमें हम बात करते हैं कि कविता के बहाने। यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि कविता एक उड़ान है चिड़िया के बहाने, कविता की उड़ान भला चिड़िया क्या जाने। बाहर भीतर इस घर उस घर, कविता के पंख लगा उड़ने के माने, चिड़िया क्या जाने। यहाँ पर कवि ने कविता के संदर्भ में जो बात कही है और चिड़िया का उदाहरण लेते हुए ये बात कही है, यहाँ दोनों में समानता करते हुए कविता की महत्ता को प्रस्तुत किया है। कवि यहाँ पर जो बात कर रहे हैं कि कविता एक उड़ान है चिड़िया के बहाने, तो कवि कह रहे हैं जिस प्रकार से चिड़िया उड़ान भरती है उसी प्रकार से कविता भी उड़ान भरती है।
यहाँ पर मानवीकरण भी कर दिया कि जैसे चिड़िया पंखों के सहारे उड़ान भरती है, उसी तरह से कविता कल्पना के सहारे उड़ान भरती है। परंतु चिड़िया की जो उड़ान है उसके बारे में सभी परिचित हैं, मगर कविता की जो <clears throat> उड़ान है उसको कोई नहीं जानता। चिड़िया की उड़ान है वो जैसे बाहर, भीतर, इस घर, उस घर, कहने का तात्पर्य कि एक निश्चित दायरे में ही है। वो यहाँ से वहाँ तक, इस घर से उस घर तक वह उड़ान भरती है, फिर थक जाती है और रुक जाती है। परंतु कविता के पंख लगा उड़ने के माने, माने का मतलब है यानी कि माने अर्थ, बात, कि कविता के पंख लगे होने की जो बात है उसको चिड़िया क्या जाने, चिड़िया नहीं जानती। यहाँ पर भावार्थ यह है कि जिस प्रकार से चिड़िया पंखों के सहारे उड़ान भरती है, उसी तरह से कविता कल्पना के सहारे उड़ान भरती है। चिड़िया की उड़ान का एक निश्चित दायरा है, एक निश्चित सीमा है। उसके बाद में जो कविता है वो थक जाती है और रुक जाती है, परंतु कविता अपने काल्पनिक पंखों की उड़ान भरते हुए वह ना तो रुकती है ना कभी थकती है। इसी बात को यूँ कह दें कि वह कभी नहीं थकती और कभी नहीं रुकती, वह सीमाओं से परे उड़ान भरती है। उसकी उड़ान का कोई दायरा नहीं है, उसकी उड़ान की कोई निश्चित सीमा नहीं है, परंतु इस बात को चिड़िया नहीं जानती। यहाँ पर प्रश्नालंकार भी हो गया, अनुप्रास, प्रश्नालंकार और मानवीकरण, ये यहाँ पर अलंकार है। उसके बाद में जो कवि ने दूसरा उदाहरण दिया, और जो दूसरा उदाहरण लिया यहाँ पर, यहाँ कवि हैं और वो कह रहे हैं कि कविता एक खिलना है फूलों के बहाने, कविता का खिलना भला फूल क्या जाने, बाहर भीतर, इस घर उस घर, बिना मुरझाए महकने के माने फूल क्या जाने। पहला जो उदाहरण इन्होंने दिया चिड़िया का, वहीं पर दूसरा उदाहरण यहाँ पर फूल का दे रहे हैं कि जिस प्रकार से जो फूल है खिलता है, अपनी महक चारों ओर छोड़ता है। जैसे सबसे पहले यहाँ पर ये कह रहे हैं कि कविता एक खिलना है फूलों के बहाने, कि जिस प्रकार से फूल खिलते हैं उसी तरह से कविता भी खिलती है।
कविता का खिलना भला फूल क्या जाने, परंतु जिस प्रकार से कविता खिलती है उसको फूल नहीं जानता, नहीं समझता। इस घर उस घर बिना मुरझाए महकने के माने फूल क्या जाने। अब यहाँ जो बात आई है ना, वो बात ये कही गई है कि फूल खिलता है, खिल करके अपनी महक छोड़ता है, यानी कि उसकी जो महक है वो वातावरण को खुशबूमय कर देती है। बाहर है, भीतर है, इस घर है, उस घर है, यहाँ से वहाँ तक, एक निश्चित दायरे तक। लेकिन उसके बाद में वो जो फूल है वो मुरझा जाता है और फूल के मुरझाने के साथ साथ उसकी खुशबू है वो भी नष्ट हो जाती है। यहाँ पर बात आई कि बिना मुरझाए महकने के माने फूल क्या जाने। ये बात कविता के संदर्भ में कि जो फूल है, फूल की जो स्थिति है वो तो ये है कि वह निश्चित समय में खिलता है, निश्चित समय तक उसकी जो महक है वो चारों ओर वातावरण में बनी रहती है। जैसे ही फूल मुरझा जाता है उसी के साथ में उसकी खुशबू भी नष्ट हो जाती है। परंतु जो कविता है और वो कविता भी खिलती है, उसके भीतर भी महक होती है और कविता की जो महक है हमेशा बनी रहती है। क्यों? क्योंकि कविता कभी मुरझाती नहीं है। अब यहाँ पर बात आई, इसको समझेंगे इस प्रकार से कि जैसे फूल है और वो पत्तियों के रूप में, पंखुड़ियों के रूप में खिलते हैं, कविता शब्द रूप में खिलती है। शब्दों के माध्यम से एक एक शब्द जुड़ करके और कविता का सृजन होता, निर्माण होता है। पत्ते जो हैं यानी कि पंखुड़ियाँ, पंखुड़ियों के माध्यम से फूल का निर्माण होने के पश्चात उसमें, उसके साथ में यानी कि गंध भी होती है, खुशबू भी होती है, महक भी होती है। और यहाँ कविता में भी महक की बात कही गई। अब कविता में महक होने का मतलब है भाव रस, भाव रस का आनंद, कि जैसे ही शब्दों के माध्यम से कविता का सर्जन होता है उसी के साथ साथ उसमें भाव रस आ जाता है, उससे रसानुभूति होती है। लेकिन देखिए दोनों में अंतर कि फूल के मुरझाने के साथ उसकी खुशबू नष्ट हो जाती है, मगर जो कविता एक बार खिल करके खिल गई, उसमें भाव रस आ गया, उसके बाद में कभी भी उसकी जो रसमयता है, उसके जो उसका रसास्वादन है, वो कभी मिटता नहीं है। व्यक्ति हर समय, हर काल में, हर परिस्थिति में, हर स्थान पर उसका रसास्वादन कर सकता है। कहने का तात्पर्य उस कविता का वो आनंद ले सकता है। इसलिए यहाँ पर जो कवि है उसने ये बात कही कि फूल है वो कविता की महत्ता को नहीं समझ सकता, क्योंकि कविता है वो कभी मुरझाती ही नहीं है, वो बिना मुरझाए महकती रहती है और इस बात को फूल नहीं जानता। यहाँ पर ही जैसे अनुप्रास है और रूपक है आदि अलंकारों का प्रयोग हुआ है। और इस कविता की जो अंतिम पंक्तियाँ हैं उनको हम देखें। यहाँ पर तीसरा उदाहरण लिया है और वो तीसरा उदाहरण लिया है बच्चे का। याद रखिएगा, इसमें जो पहला पद आया और उस पहले पद में चिड़िया के बारे में बात कही गई और वो जो पद है उस पद की व्याख्या भी अपने को पहले पूछ ली गई है बोर्ड की एग्जाम में। और ये अभी जैसे कि 2020 में ही ये पेपर में पूछ लिया गया है पहले वाले, यानी कि जो चिड़िया, ये चिड़िया की उड़ान वाला जो पद है उसको 2020 में बोर्ड की परीक्षा में पूछ लिया गया। अंतिम इसका जो पद है बच्चे के बहाने, यानी बच्चे का उदाहरण देते हुए बात कही है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही सारगर्भित है और अपने आप में अनुपम है। यहाँ पर इन्होंने जो बात कही वो बात ये कही कि कविता एक खेल है बच्चों के बहाने, बाहर भीतर, ये घर वह घर, सब घर एक कर देने के माने बच्चा ही जाने। कविता एक खेल है बच्चों के बहाने। अब यहाँ पर बात आती है कि जिस प्रकार से बच्चे अपना खेल खेलते हैं उसी तरह से कविता भी अपना खेल खेलती है और बच्चे खेलते हुए बाहर भीतर इस घर से उस घर तक पहुँच जाते हैं। उनमें किसी तरह का वैचारिक वैमनस्य नहीं होता। वो इन सारी चीज़ों से ऊपर उठ करके और फिर यानी कि वो जीवन जीते हैं। सब घर एक कर देने के माने, यानी सब घर एक कर देने का अर्थ है कि सभी में एकता बनाए रखना। अब यहाँ पर बात आई कि जो कविता है वो भी सब घर एक कर देने की ताकत रखती है और जो बच्चा है वो भी सब घर को एक कर देने की ताकत रखता है। अब यहाँ पर सब घर एक कर देने का मतलब ये है कि जब बच्चे खेल खेलते हैं उस समय उन बच्चों को खेलते हुए देख करके उनके माता-पिता बड़े प्रसन्नचित होते हैं। हो सकता है कि वो जो उन बच्चों के माता-पिता हैं उनमें वैचारिक वैमनस्य हो, उनमें झगड़ा हुआ हो, मनमुटाव हुआ हो, लेकिन जैसे ही उन बच्चों को एक साथ खेलते हुए देखते हैं तो वो अपने वैचारिक वैमनस्य, अपने झगड़े, अपने मनमुटाव को भूल जाते हैं और प्रेम से रहने लगते हैं। और ये जो प्रेम की शिक्षा मिल रही है ये बच्चों से मिल रही है। अर्थात बच्चे हैं और वो हमें संदेश देते हैं प्रेम की, भाईचारे की। हमें इन झगड़ों से ऊपर उठ करके, इन संघर्षों से ऊपर उठ करके एकता, प्रेम और अखंडता के साथ जीना चाहिए। और ये संदेश हमें बच्चों से ही मिलता है। और जहाँ पर ये सृजनात्मक ऊर्जा होती है इनमें, यानी कि वहाँ पर इस तरह के जो बंधन होते हैं वैचारिक वैमनस्य का, ये बंधन अपने आप टूट जाते हैं। यहाँ कवि इसी बात को तो प्रस्तुत करना चाह रहा है, कवि यही तो बात कहना चाह रहा है कि जिस प्रकार से जो बच्चे हैं खेल खेलते हुए उनके जो दायरे हैं वो टूट जाते हैं, उनका कोई दायरा नहीं होता, वो प्रेम और भाईचारे का संदेश देते हैं। उसी तरह से कविता का अपना खेल होता है, कविता भी खेल खेलती है। अब हमारे सामने बात यह आ गई कि कविता जो खेल खेलती है वो कैसे खेलती है। इस बात को हमें इस प्रकार से समझना चाहिए कि बच्चों के पास खेलने के अपने संसाधन होते हैं, साधन होते हैं। वो भले ही चाहे कोई सा भी खेल क्यों ना खेलें, चाहे वो गिल्ली डंडा खेलें, भले ही चाहे वो क्रिकेट खेलें, उन सब में अपने अपने साधन हैं उनके पास खेलने के। उसी प्रकार से कविता जो है उसके पास भी अपना साधन है, और वो साधन क्या है? वो साधन है ये प्रकृति, ये भूतकाल, वर्तमान, भविष्य, उठापटक, अवसाद, ये पेड़ पौधे, ये सब उसके साधन हैं। कहने का तात्पर्य है कि इन सबको आधार बना करके कविता की रचना की जा सकती है। और ये सब जो चीज़ें हैं, ये सारे के सारे जो कि कविता के साधन हैं, जिनके माध्यम से यानी वो खेल खेलती है और एक कविता का सर्जन हो जाता है, निर्माण हो जाता है। उसके बाद में ये कविताएँ, कविता का जो दायरा है, बंधन है, वो तो होता ही नहीं, वो तो असीमित है, वो तो अपरिमित है। यानी कि कविता को किसी भी बंधन में नहीं बांधा जा सकता। देश काल, परिवेश, इन सबसे परे है।
वह हमें एकता, प्रेम, स्नेह और भाईचारे की शिक्षा देती है। उसके लिए जो भौगोलिक सीमा रेखाएँ हैं वो कोई मायना नहीं रखते। अर्थात हमारे देश का जो साहित्य है वो विदेशों में पढ़ा जाता है, विदेशों का जो साहित्य है अपने यहाँ पर भी लोग पढ़ते हैं, उसका अध्ययन करते हैं। और ये साहित्य सभी का मनोरंजन भी करता है, सभी को रसानुभूति भी करवाता है। उसी के साथ साथ हमें ये प्रेम की शिक्षा भी देता है। इसलिए यहाँ पर जो बात आई ना कि सब घर एक कर देने के माने बच्चा ही जाने, अर्थात जिस प्रकार से बच्चे प्रेम और भाईचारे की शिक्षा देते हैं, उसी प्रकार से कविता है वो भी हमें प्रेम और भाईचारे की शिक्षा देती है। और कविता का जो महत्व भूतकाल में भी था, आज भी है उसका, और आगे भी इस, इसका महत्व बना रहेगा, या आगे भी हमें इसी प्रकार से प्रेम और भाईचारे की शिक्षा देती रहेगी। हम सबको एकता और अखंडता में बंधे रहने का कार्य करेगी। इसलिए कविता की महत्ता को ठुकराया नहीं जा सकता। भले ही चाहे आज भौतिकता का युग हो, यांत्रिकता का युग हो, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कविता शुरू से चली आ रही है और आगे तक चली जाएगी। धन्यवाद। इसमें, इस टॉपिक में हम आज इतना ही अध्ययन करेंगे। शेष आगे वाली जो कविता है बात सीधी थी पर, वो हम आगे वाले वीडियो में लेकर के आ रहे हैं। तब तक के लिए एक बार फिर से आप सभी का धन्यवाद।